दूसेटी इंडिया इस वक्त आपको बता दे पश्चिम बंगाल के संदेश खाली हिंसा मामले में ये दूसरी और बड़ी गिरफतारी हुई है शिबू हाजदा जो शाह जहांशेक जो इस वक्त फरार हैं उनके बेहत करीबी बताये जाते हैं शिबू हाजदा को हम लोग नजाट पीएस एरिया से अरेस्ट किये हैं अब तक शिबू को लेके अठारा लोग अरेस्ट हुए हैं और बाकी जो केसेज हैं जो भी कंप्लेंस हमें मिल रहे हैं उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रहा है जैसे जैसे प्रोग्रेस होगा वैसे हम अ अचाओ किया है गुनाल घोच ने कहा कि गिरफतारी से कुछ भी साबिद नहीं हो जाता है ये एरेस्ट का मतलब ये नहीं है जो जूटा इल्जाम अभी चल रहा है वो लगातार रेप मॉलेस्टेशन के बारे में एक एरेस्ट ये नहीं प्रूफ करता वो एलिगेशन साच है थोड़ा बहुत लैंड डिस्प्यूट नॉन पेमेंड डिस्प्यूट उधर में है ले दूद का दूद पानी का पानी सब हो जाएगा और इससे पहले पोलिस ने दस परवरी को शाह जहां शेक के एक दूसरे करीबी उत्तम सरदार को गिरफ्तार कर लिया था उत्तम सरदार भी टीम सी का कारे करता है जिस पर संदेश खाली की महिलाओं ने उनका शोशन करने का आरोप लगाया है ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं दस परवरी को एक करीबी की गिरफतारी हो चुकी है अब दूसरे करीबी की भी गिरफतारी यानि की इस मामले में आक्शन भी अब बहुत तेजी के साथ लिया जा रहा है आपको ये बता दे उत्तम सरदार को पहले ही गिरफतार किया जा चुका है अब शिबू हाजरा का भी नंबर आ गया है उत्तम सरदार भी टीमसी का ही एक कारे करता है और इस पर भी संदेश खाली की महिलाओं ने उनका शोशन करने का आरोप लगाया था और अब गिरफतारी के बाद ये माना जा रहा है कि क्या और भी क आ रहा है Šफ face भंटी। शुक भिखी के सांपरकिर है HOW पर मितने पर से खाली का सी जाने कि कृआ होई ये ये डिम टरस बाड़ का देखा ते भक्ताल में थे पार भुळा आ जया है और अधर झाल झाल